हमारे शरीर में दो चीजें हैं एक भगवान एक सेतान गोर करना दिल को क्या कहा है भगवान का घर और खोपड़ी को कहा है सेतान का घर तभी तो कहा खाली दिमाग सेतान का घर क्योंकि यह जो खाली दिमाग है यह सेतान का घर है और यह जो दिल है यह भगवान का मंदिर है दिल को भगवान क्योंकि यहां प्रेम रहता है यहां स्वार्थ रहता है यहां मतलब पन रहता है मतलब परस्ती रहती है जब से मतलब परस्ती बढ़ी है स्वार्थ विर्ती बढ़ी है सेल्फिसनेस बढ़ी है आदमी सेल्फिस हो गया है और सेल्फिस जब हो जमाना यह यह या तो सेल्फी का जमाना है या सेल्फिस का जमाना है जोह कि अब देखो कोई दूसरा परफोटों खीछने वाला ही सिर्व में और यहां तक की पहले कम से कम फोट sons फिचवाना था तो बहले बोलतेई और मेरा फोटु किस देना यानि बोलना पड़ता है घुद मेरा काम कर देना सौटु किस दें उसने का मैं नहीं कि तो नहोंगा जा भाड में जा हम अब सेल्थी लेंगे अब तेरी भी कोई तेरी कोई जरुरत ने अब हम खुद लेंगे फोटू यानि इतनी सेल्थी हमें दूसरे की जब जरुत ही खत्म हो जाए जबकि महाबीर का सिध्धानत है परस्परोग्रह जीव जीवाना यानि एक दूसरे के सहयोग से ही जिन्दगी चलेगी एक दूसरे की हमें जरुरत महस्सुस होगी हम बिना किसी के सहयोग के जिन्दगी नहीं चला सकते और याद रखना आत्मा भी बिना सरीर के नहीं रह सकती शरीर भी बिना आत्मा के नहीं रह सकता शरीर अगर आत्मा को कहीं मुक्ति के अलावा जनम लेना है तो उसे शरीर की जरूरत पढ़ती ही पढ़ती है शरीर भी तभी जिन्दा है जब आत्मा है यानि एक दूसरे से हम जुड़े हुए हैं यह भूलते जा रहे हैं और इसको भुलावे में डालने वाला आज का स्वार्थ है और स्वार्थ मस्तिष्क की संतान है याद रखना है इसलिए कहता हूं दिमाख में और दिल में एक फरक है याद करना रिलीजन किसे बना रिलीजन रिलाईज करने से एक हार्थ ऐसी चीज है जो रिलाईज करता है रिलाईज और दिमाख क्या करता है रिवाईज दिमाख क्या करता है रिवाईज रिवाईज समझते हो वाईज बुद्धी को कहते है रिवाईज यानि जो तुमने याद किया है उसे दोहराना पड़ता है रिवाईज करना पड़ता है तब जाके वो याद रहता है याद रहता है कब जब रिवाईज करते हो रिमाइंड करते हो रिवाईज करते हो तो वो याद रहता है लेकिन हार्ट केवल क्या करता है रिला रिलाइज यानी रिलाइज यानी अनभव करना किसी को महसूस करना है क्योंकि दिल महसूस करता है यह हिसाब किताब दिल नहीं रखता है हिसाब किताब का जिम्मा तो दिमाग के पास है बई क्या प्रोफिल्ट क्या लाब क्या नुक्सान समाई करने से ये और तो और समय बहुत हो गया हम में रोक नहीं पड़ेगा क्योंकि बात कहीं और ना बढ़ जावे कल फिर बुलानो है रमनीक मुनीजी के जीवन उपयोगी अन्मोन सुत्र का प्रसारण रमनीक वानी जरूर देखे